प्रिय दर्शकों, आप ये वनस्पति जो देख रहे हैं इसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं ये कौन सी वनस्पति है, उसका प्रयोग किस प्रकार करना चाहिए और इसका कौन-कौन सा जो भाग है वो उपयोग युक्त होता है और कौन सा नहीं होता है और इसमें कौन-कौन से पोषक तत्व होते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक होते हैं। तो इसका हमें ज्ञान ना होने के कारण हम इसका प्रयोग नहीं कर पाते या इसको हम देखकर ही छोड़ देते हैं या इसको हम खाने मात्र तक ही इसका सेवन करते हैं। तो इसके औषधीय गुणों के बारे में आज हम आपको पूर्णतः जानकारी बताने वाले हैं, तो आप हमारे साथ अंत तक जुड़े रहें। तो सबसे पहले हम जानते हैं इसके परिचय के बारे में। तो आप जान लें, इसके जो झाड़ है आपको करीब सात फीट तक की ऊंचाई तक मिल जाता है। इसके पत्ते तीन कटे हुए आकार में मिलते हैं और इसकी छाल थोड़ी खुदरे रंग की होती है। इसके फल लाल रंग के होते हैं, स्वाद में ये एवं खट्टे मीठे होते हैं। तो इस पौधे का हम पंचांग या इसके जड़, तना, फूल, पत्तियां, इसके फल की पत्तियां आदि का हम प्रयोग करते हैं। इसका इसको रोसेल के नाम से जानते हैं और इसका बॉटनिकल नाम हिबिस्कस सबदरिफा है और ये अफ्रीका का मूल निवासी माना जाता है। जिस क्षेत्र में पानी की कमी रहती है उन क्षेत्रों में इसकी पैदावार अच्छी मात्रा में होती है, क्योंकि ये कम पानी में भी उग सकता है। और इसके जो फल हैं इसकी चटनी बनाकर भी खिलाई जाती है, सॉस बनाकर भी खिलाया जाता है, जूस भी बनाकर पिलाया जाता है और इसका सेवन वैन या कैन कैरी के उत्पाद में भी किया जाता है, क्योंकि ये खाने में भी बहुत टेस्टी और पोषक होता है। इसको और टेस्टी बनाने के लिए आप इसमें दालचीनी, अदरक, लौंग इत्यादि का भी सेवन कर सकते हैं। औषधीय दृष्टि से इसका सेवन महिलाओं के मासिक धर्म में ऐंठन होने के राहत के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। यह हमारे प्रतिरोधक क्षमता को भी अच्छा बनाता है, क्योंकि इसमें विटामिन सी प्रचुर मात्रा में होता है। इसमें इसका प्रयोग करने से हमारे पाचन तंत्र भी अच्छा होता है, क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट एंड एंटी इन्फ्लामेटरी की प्रॉपर्टी होती है। इसमें फाइबर और मैग्नीशियम अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जो हमारे पुराने से पुराने कब्ज़ या कॉन्स्टिपेशन की समस्या से निजात दिलाता है। इसमें कार्बोहाइड्रेट भी अच्छी मात्रा में होता है, जो हमारे सेहत के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है और साथ ही साथ हमारे वेट लॉस करने में भी मदद करता है। इसमें फास्फोरस अच्छी मात्रा में होने के कारण हमारी मसल्स को ये ग्रो करता है और हमारे शरीर को हष्ट पुष्ट बनाता है। जिन लोगों की दांत खराब हैं या दांतों में गम्स लग जाते हैं या उनकी हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं, तो ऐसे में वो इनकी सब पत्तों का साग बनाकर खाते हैं तो उनके दांत अच्छे और हड्डियां मजबूत होती हैं, क्योंकि इसमें कैल्शियम अच्छी मात्रा में पाया जाता है।
लीवर कमज़ोर होने के कारण हमारा पाचन तंत्र खराब हो जाता है या हम कमज़ोर हो जाते हैं और साथ ही साथ हम एनीमिया या जॉन्डिस के शिकार भी हो सकते हैं। तो ऐसे में आप इनकी फलों का जूस निकाल कर आप सेवन करते हैं तो आपका लीवर को भी प्रोटेक्ट देता है, क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट की जो प्रो, जो प्रॉपर्टी है वो अच्छी मात्रा में होती है। हेल्थी प्रेगनेंसी के लिए भी हमें सबसे ज़्यादा महिलाओं को आयरन, पोटेशियम आदि की बहुत ज़रूरत होती है। तो इसमें आयरन और रिच फूड मिनरल अच्छी मात्रा में होते हैं, जो हेल्थ प्रेगनेंसी के लिए बहुत ज़रूरी होता है। ये बैड कोलेस्ट्रॉल को भी कम करने में मददगार साबित होता है, क्योंकि इसमें पोटेशियम भी अच्छी मात्रा में होता है, जो हमारे हार्ट मसल्स को स्ट्रॉन्ग और बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करता है। इसमें calcium, magnesium, carbohydrate, phosphorus, potassium, fibre और vitamin A, vitamin B, vitamin A, vitamin B two और विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसकी पत्तियों का और इसके फलों का सेवन आप कर सकते हैं। इसका जैम, जेली, रस या इसकी चटनी, इसका साग बनाकर आप सेवन कर सकते हैं। इस रोज़ सेल का प्रयोग आप किस प्रकार करते हैं और अपने यहाँ इसको किस नाम से जानते हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाके बता सकते हैं। तो इस रोज़ सेल की महत्वपूर्ण जानकारी हम यहीं समाप्त करते हैं और आप हमारे साथ अंत तक बने रहे उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।